एक बहुत बड़ा लुकसान हो गया मेरा देखो रिम टूड़ गया हेलमेट की बेश है जो है ना मेरे सीर पे कोई चोट नहीं लगा नहीं तो सीर पे चोट लग जाता एंटर कर चुके है टनल की अंदर और बहुत ही अच्छा लाइट लग रहा है देख सकतो टनल की अंदर टनल की उस साइड पर कैसा था और अब ही देखो कैसा है एकदम हरा बरा देखो कितना बड़िया जेगे पर टैन लगा रखा था चार उत्रवे से पीड है उचा होचा और इधर अपना टैन लग रखा है और यह जो मैसेज बहुत अच्छा है आज कल देखी रहों क्या हो र अब गुद्ध मॉनिंग दोस्तों स्वागत है आज की और एक ने व्लोग में कल रात में इसी जगह पे टैंशन लगा वा था तो टैंशन अपना मास प्रेक हो चुके है और इधर भया का टैन लगा वा था भया के भी वास पैक हो चुके है एकदम रेडी हो गया ना बिया ह बाकी देख सकते हो यूटूब चैनल है बीजीटिंग क्लिक बहुत को कितना सब्सक्राइबर हो चुके हैं 100 125 सब्सक्राइबर की जरूबत है वहां बाई निकल रहे हमारा जंसकार हो गया हमारा जंसकारा सुरू होने वाला है अभी मेरी वाएक कुछ प्रबलम आ गई तो हम जा रहे हैं मनाली वापस और वहां पर हमें अपनी शही करानी इसके बाद मैं जंसकार निखलूँगा जंसकार निर्टिंग्या गुंते जुमते मिल जाएंगे में ग्यूंति Venice मेरे हुएंगी दैख सकते हो मॉश्छ प्राठा और टमाटर का चट्नी तो में अभी इसे और अगर करके में रोड पे आ चुका हूं टेंट जोयाना मेरा इधार व्हूंधा बsystem पर तो ब्रीज के वह आसे फ्रह से चराई था अभी एनस्थरे पर आ चुका हूँ और टाइम जो है ना कुछ 11 बच के 30 मिनिट हो रहा है काफी जदा लेट हो गया कि अभी आज जो है ना थोरह सा चराई मिलेगा 2-3 किलोमेटर का इसके फिर दलाने मतलब शायद लोग भोल र सब्सक्राइब यहां रहां रहां से चलाते रहते हैं जहां पर टैन लगावा था ना वहां से लगबक 8 किलोमेटर आगे आया और रास्ता जो पूरा ही चराई था थोरह सब ढ़लान था बाकी सब चराई था तो आते आते जो आना टाइम दो बच चुका है वाकिया भी बच चलना परेगा दो तिन राउंड का यह बस बाकिया भी भूक लग रहा है तो मैं यह सेब खा लेता हूँ यह सेब जो है न वह बाइक वाला भीया ने दिया था कितना मस्त कलर है ना इस सेब का देखना तो अभी से काट के खा लेते सेब को मस्त खा लिया और एक गया और हिमाचल का घरदवार देखो कितना सुन्दर है हरा बरा नीला कलर का है और यह सब देखो पहारों पर बरब जमाई है यह इदर भी और दूर दूर में सब पहारों में बरब जमाऊ है बाकि अभी मेरे को स्नोफोल कहीं नहीं मिलेगा मैं नीचे उतर जाओंगा मेरे नाम है बापी देवनात अचा बापी देवनात और अपने क्या अपने माउंट एबरेश का बेसकर तक जायते आइकल लेगे ना अभी ओल का आट नमर साइकलिस्ट हूं थार्ट इंडिया जो पांट एबरेस बेसकर तक पोचा हूं अच्छा और पूरे वर्ल्ड का फ जो टेगलाइन है वो है राइट फोर नेशन, राइट फोर गर्ड्स and जस्टीस पर तिलोत्तमा तिलोत्तमा का मतलब होता है बेहन तो इंडिया में जितने सारे लर्किया है सब मेरी बेहन है और मैं अपने बेहन के लिए ये राइट कर रहा हूं तो लोग के जस्टीस के से बहुत अच्छा है आजकल देखी रहों क्या हो रहा है हर दूसरा दिसरा दिन में ऐसा निउज आ जाता है तो इस चीज़ के लिए ये राइट कर रहे है बहुत अच्छा मैसेज आई इस चीज़ का पालन करना आपको समानना इस मैसेज का और कुछ बोलना चाहों कभिया मैं जब इसना कहूंगा मैं दस लाग सिगनेचर के लिए निकला हूं मुझे दस लाग सिगनेचर कलक करना है पूरे इंडिया से हर बेहन के पास से मैं चाहता हूं मैं जब भी आप लोग के पास आप लोग के स्टेट में आओं आप लोग काइंडली मुझे थोरा सपोर्ट करो बिलकुल और आपका इस्टाग्राम बगर कुछ बता दो जिससे आपको देख सके मेरा इस्टाग्राम और मैं बेसिकली अपने कंट्री के लिए बहुत अच्छा दो सब्सक्राइब करेंश जो आपका मिश्यक्राइं बहुत अच्छा लगा वत्रीपुरा से हमारा परोसिया सांका है बस तो शुक्रिया आगे मिलेंगे दुवारा दुनिया को लिए ट्रेवलर मेरा की ट्यक्लाइब तरफ और जा रहा है अभी तरफ नीचे कहां जाओ कभी आभी तो लेकी तेरफ जा रहा हूं देन उसके पास ची अच्छन उसके बाद कार्गिल वार में में चलो बहुत तो च प्रांस बाइसाइकल लेके आया बाचित किया तो पता चला चे महीन हो चुका है अगे गाई बेस आ रहा है और अभी डलान भी है तो आज देखते है मानाली पॉस्ते है या नहीं काफी जादा हो चुका है और प्लैन भी बन रहा है कि इनके साथ केम्पिंग करू तो देखो क्या होता है अभी चलता हूँ जो है ना एक फेमास पॉइंड मिला है यह देख सकते हो वहाँ पर एक वाटरफॉल यह देखो इसे सीसू वाटरफॉल बोलता है नीचे बहुत बढ़िया लुकेशन भी यह केम्पिंग सिंपिंग करने का तो सोच रहा हूँ आज इधर ही केम्पिंग कर लेता हूँ वह जो फॉरेनर था वह तो पता नहीं कितना आगे चल मिलता है वह सब चलाके चल जाता है मेरे को पैदल चलना पड़ता है तो वह पता नहीं कहां चला गया बाकी देखते हैं अगर नीचे उतरने का रास्ता तो है वैसे अगर वहाँ पर अच्छा लुकेशन होगा तो उतर ही टेन लगा लेंगे मैं जो आना नीचे आया हूँ अभी शीशू जो वाटरफॉल है वहाँ पर यह देख सकते हो पास में वाटरफॉल है और अब देखो इदा मेला की तरह लगा हूँ है पूरा वहाँ पर एक खेली पेड़ भी है तो अभी जो है ना एक अच्छा सा केंपिंग लोकेशन ढून लेते हैं टेंशन तो अपना जावा था और प्याज पर आवा है हरा मिर्च है नहीं मिर्च की पावडर से आलू चोखा बना के खाना परेगा बाकी अभी चावल शोल पकने का वेट करते हैं और आलू को काट देते हैं तो जल्दी उबल जाएगा खाना अपना मस बन चुका है यह देख सकते हो आलू च दोस्तों कल रात में तो खाना पिने खाके मस हो गया था बाकि अभी उठ चुका हो टाइम सारे अड़ बच गया थोड़े लेट हो गया उठने में देखो मस धूप निकल चुका है बाकी बाहर का नजारा दिखाते हैं आप लोग को देखो कितना बढ़िया जगे पे टैन लगा रखा था चार उतरा बैसे पेड़ है उचा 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 और इधर अपना टैन लग रखाए और अभी जो आना पेड का पत्ता देख सकते हो एकदम यलो कलर का हो रहा है क्योंकि अभी जो आना जर्ने वाला है यह सब क्योंकि अभी बरब गिरे करना कुछ दिन बाद फिर यह सब पेड़न एकदम सुखा सुखा हो जाएगा बाकी बहुत ही बड़ी अलोकेशन है देख वर कितना मस्त ना इस लोकेशन पर लटेन लगा था जी तो कर रहा है कि यहाँ पर रूख जाओ एक दो दिन यहाँ पर रूख के मस्त रेश्ट लू फाइप जी नेट्र और आश्तर अलग मेगी है इसमें सबजी बेगरा सबकुछ एड़ है तो पता नहीं क्यासा टेस्ट आएगा बाकी अभी बनने वाला है मेगी मस्त बन चुका है यह देख सकते हो तो खाते है अभी इसे जो नॉर्मल मेगी रहता है न टू मिनिर्स वाला उतना टेस्ट नहीं है इसका बैकी चलो खा लेते हैं खापी के फिर टैंसेंड पैक करते हैं मेगी शेगी खाके अपना टैंड बेगर हमास पैक हो चुका है और यहापर एक बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा यह बहुत अच्छा लगा मेरे से बात्चीत करके बहुत बहुत अच्छा लगा यह ना थोरा सच चराई था इसको खतम करके अभी आके पहुच चुका हो और यह जो लुकेशन था ना एकदम गजब का लुकेशन था यह सब जो पीड है ना इन सब का पत्ता यलो कलर का है तो फोटो शुट के लिए ना एकदम अलगता नीचे देखा है आप लोगोंने बैग्राउंड में बाकि आज का राइट को भी स्टार्ट करते हैं तो जी स्टार्ट करने में और रोड देखोंगो वर कितना सुन्दर है दोनों साइट कितना मस्त पेड है और यहां से जो है ना कुछ पाथ चे किलोमेटर का डिस्टेंस पर चल आके मैं आके पहुच्च चुका हूँ यह अटल टरनल की पास देख सकते हो अटल टरनल रोतंग यह नोर्थ पूल है और यहाँ पर ना टूरिस्ट का बहुत भीर है वहाँ पर तो पूछो मांत बहुत जदा भीर लग रखा है यहाँ पर बाकि अभी यह गाड़ी से क्रोस कराने वाले है यह यह लोग है देख सकते हो कितना टाइम में क्रोस करा होगे भिया बाकियाब टरह वैट करें है यह मतलब इसका इसका 9 किलू मिटर का डिस्टेंस है तो 35 km का मेरा लिफ्ट था उसमें 9 km जो है ना और प्लस कर लो आज आज 9 km का लिफ्ट और हो जाएगा तो जी अपना चेतक लोड़ हो चुके है गाड़ी में और वह लोग को भाई बाई बागी अभी टरनल के अंदर एंटर करने वाले है यह 9 km का टरनल है एंटर कर चुके है टरनल की अंदर और बहुत ही अच्छा लाइट फाइट लग रहा है देख सक्दो टरनल की अंदर तो जी यह टरनल अपना मस खतम हो चुके है नौ किलोमेटर लंबा टरनल अभी देखो यह साउथ पूल में पहुज गिया अटल टरनल रोतांग और इसके अल्टिट्यूट देखो यह आप लिखा हुए 10,040 पिट शुक्री आप सभी लोग को चलो भाया लोग तो चला गय अब लोग अब लोग मेनेज कर लेना बाकि अभी मना ली तक पूरा डलान है मज़ा आएगा लंज के लिए जो आना दापा बगर्या देखता हुआ मैं उतर ही रहा था अभी एक सीन हो चुका है इतना बुरा लग रहा ना क्या बोलू मतलब यह दुख यह पूरा डलाने से रोड है और यहां पर एक ऐसा चीज आप लोग को बाद में दिखाएंगे अब लोगों दिखाते हैं कैसे हुआ यह यह देखो यहां पर जो आना ऐसे जाली लगा हुआ है तो इस साइड वाले में जो आना ऐसा ऐसा लगा हुआ है तो डायरेक आके जो हैना मेरा चेटक का जो टायर इसमें घुज गया तो मैं गीरा भी हूँ और मेरा रिम भी पता नहीं कैसे अक्सिडेंट हो जाए कुछ हो जाए अच्छा हुआ मेरे को कोई चोट शोट नहीं लगा यह बस उंगली में थोरा से इदर लगा बाकी तो कोई चोट नहीं लगा बस अपना चेटक का पेर टूड़ गया अब लोग सोच रहेंगे हास रहो मैं हास नहीं र फॉर्टीन किलो मेटर और फॉर्टीन किलो मेल्टर जोएना पैदल जाना परेगा अभी यह चल भी नहीं रहें कुछ भी हो जाए मुदे स्माइल हमेशा रखना चलते हैं पैदल और क्या पैदल पैदल जो एना मुतरी रहा था तो इदर देख सथे हो कुछ है छोले कुल् मिलाता सोलांग बेली काफी कुछ था हूँ अब टूरिस्ट एरिया लेकिन वह पर रुखाई नहीं में पैदल पैदल चलता गया बाकी डहलान रूट पे भी मेरे को पैदल चलना पर पूरा डहलान है देख सकते हैं एक तो बारा मुश्किल से डहलान मिलते हैं और फिर डह को यह लग रहा है अगर फिर उतरते वक्त और टूट गया मतलब पूरा यह अलग हो गया फिर तो पैदल भी नहीं चापाऊंगा और यहांसा कोई गाड़ी आई नहीं रहा है तो करा लेता बाकी चला के चलते हैं जो होगा देखा जाएगा तो रूखा रहेंगे टो कराए नहीं है और ठीक नहीं होगा तो अभी मेरे को कुल्लू जाना परेगा जो कि मनाली से 40 किलोमेटर आगे है और यह देख लो यह है मनाली का अफिमास मॉल रोड और इसके सिवा दूसरा कुछ है नहीं तो मनाली से में अभी में निकल रहा हूँ डारेक कुल्लू के लिए अभी मेरे को रुखने के लिए यहां पर कुछ दिखा था यह ग्राउंड सा यहां पर वो होट एयर वेलोन होता है ना वह उसका है इन बहुत सकते हो इन बहुत से में पर्मिशन मंगा था यहां पर रहने के लिए बाकि यह आना में भी आपका राजेश ठाकोर अच्छा औ और अपना चेतक को जो है न यहां पर एक समान बगर रखते हैं तो यह अपना चेतक को खरा कर दिया और आज तो अपना चेतक ठीक नहीं हुआ फिर कल देखेंगे क्या होगा बाकि आप लोगों को रूम शूम दिखा देंगे कहा पर सोएंगे रात में सोने के लिए देख स कि अपने दोस्ट बन जते हैं तो यह पर आप दोस्ट लोग बन के कहां से हर्याना से लांना क्या नाम अपके अधर चाहरा और आपका ऐसानी है जो कि आज मामा बना है खुशी में पार्टीशाटी दिया हैं कि अध Southern है लो दोस्त क्या नाम है बताओ तो बेर नाम हाती कु बाकी मिलते हैं नेक्स डे पे तो थैंक्स पर वाचिंग, बाई बाई